बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, सारे बच्चों। आज हम english 8 क्लास उसका सेकंड चैप्टर है अ Dialogue, उसकी glossary को हम समझेंगे। Glossary मतलब होता है कि जो आपको मुश्किल अल्फाज हैं उनके मीनिंग समझाए जाते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने इसकी ट्रांसलेशन की थी, इसको अंडरस्टैंड किया था, इसके बॉक्स क्वेश्चंस वगैरह किए थे। आज हम इसकी glossary कर रहे हैं। इसमें पहला लफ्ज़ है deficiency. Deficiency, deficiency lacking something, shortcoming. Lacking something यानी किसी चीज़ का कम होना, किसी चीज़ का फुकदान होना। शॉर्ट कमिंग किसी चीज़ में इंसान का कमज़ोर होना, कोई कमज़ोरी होना। दोनों सूरतों में हम लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे deficiency. दूसरा है has thought it fit, ये ईडियम बनता है, मतलब है has thought it proper, यानी उन्होंने इसको ठीक समझा। जो हमने पढ़ा था कि my brother thought it fit to start teaching me, मेरे भाई ने ये बेहतर समझा कि मुझे अभी से पढ़ाना शुरू कर दे। Go in for, to choose something as one's career. Go in for यानी किसी चीज़ में घुस जाना, किसी चीज़ में दाखिल हो जाना, किसी चीज़ का आगाज़ कर देना। टू चूज़ समथिंग किसी चीज़ का इंतखाब करना, एज वंस कैरियर अपने कैरियर के तौर पे। ज़ाहिर है कैरियर बनाने में काफ़ी वक्त लगता है, तो उसमें काफ़ी देर तक मेहनत करना पड़ती है। तो go in for का मतलब किसी चीज़ के लिए ज़्यादा देर तक मेहनत करना, तगोदो करना है। Particularly, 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 specially, ख़ास तौर पे। जब हम एक से ज़्यादा चीज़ों का जिक्र करें फिर वहाँ पे हम उनमें से किसी एक चीज़ को ज़्यादा अहमियत देना चाहें तब हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे particularly. Recovered, to get back one's health, जब कोई अपनी सेहत को वापस हासिल करता है, जब कोई दोबारा सेहत याब होता है। Extra, more than or beyond what is usual, आम तौर पे जो चीज़ होती है उससे ज़्यादा होना या उससे बढ़ के कुछ हो जाना, ये होता है extra. Finish, to come to an end, ख़त्म हो जाना, रुक जाना, मुकम्मल हो जाना। अब हम इन्हीं को कोशिश करते हैं छोटे छोटे फ़िक्रों में इस्तेमाल करें ताकि हमें इनकी बेहतर समझ आ सके। Deficiency, She has been suffering from blood white cell deficiencies या she has been suffering from white blood cell deficiency उसे खून के सफ़ेद खुलियों की कमी का मर्ज़ है। Has thought it fit जैसे she has thought it fit to start a walk now अब उसने वॉक शुरू करने का सोच लिया है, इरादा कर लिया है। Go in for they have decided to go in for football practices उन्होंने फुटबॉल की प्रैक्टिस करने का इरादा कर लिया है। अब वो फुटबॉल की प्रैक्टिस करना उन्होंने शुरू कर दी है। Particularly we are going to see the matches particularly the semifinals हमने मैच देखने हैं, लेकिन ख़ास तौर पे सेमीफाइनल्स को। हो सकता है सेमीफाइनल उनकी पसंदीदा टीम का हो। Recovered the world has recovered from COVID nineteen दुनिया अब कोविड नाइन्टीन के असरात से वापस सेहत याब हो गई है। Extra you don't need to do any extra effort for this इसके लिए, इस काम के लिए आपको किसी भी मज़ीद या इजाफी मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Finish we are going to finish this lecture here यहाँ हम इस लेक्चर का इख्तिताम करने जा रहे हैं। उम्मीद है इन लफ्ज़ों की समझ आपको आ गई होगी, इनके मीनिंग आपको समझ आ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई है, इसको लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर आप चाहते हैं कि ये सीरीज़ आपके काम आती रहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना और अपने चैनल का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।